प्रश्न छः, भाग दें। तो प्रश्न छः में है बारह एक्स का घात तीन बाई का घात तीन को किससे भाग देना है, तो भाग का चिन्ह देंगे यहाँ पे माइनस तीन एक्स बाई स्क्वायर से, माइनस तीन एक्स बाई स्क्वायर से भाग देना है। तो बारह एक्स क्यू बाई क्यू को किससे भाग देना है, माइनस तीन एक्स बाई स्क्वायर से। तो इस तरह लिख देंगे बारह एक्स क्यू बाई क्यू भागा माइनस तीन एक्स बाई स्क्वायर। तो अब इसको हम इस तरह लिख सकते हैं बारह एक्स का घात तीन बाई का घात तीन बटा माइनस तीन एक्स बाई स्क्वायर। तो किससे भाग देना है, माइनस तीन एक्स बाई स्क्वायर से। तो माइनस तीन एक्स बाई स्क्वायर को नीचे लिख लेंगे और जिसको भाग देना है उसको ऊपर लिख लेंगे। तो अब इसको हम लिख सकते हैं बारह गुना एक्स गुना एक्स गुना एक्स गुना बाई गुना बाई गुना बाई बटा माइनस तीन गुना एक्स गुना बाई गुना बाई। इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। तो x का घात तीन है यानी x गुना x गुना x लिख लेंगे तीन बार, बाई का घात तीन है यानी बाई गुना बाई गुना बाई बटा माइनस तीन गुना x बाई का घात दो यानी बाई गुना बाई। तो बाई से बाई काट लेंगे, बाई से बाई काट लेंगे, x से x कट जाएगा, तीन चौक बारह, तीन से बारह काट लेंगे चार बार में, यानी क्या बचा यहाँ पे, तो इसका उत्तर हो जाएगा, देखिए माइनस यहाँ पे है, ये प्लस में है, तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस भागा, भागा में या गुना में, प्लस माइनस क्या होता है माइनस, ये प्लस में है देखिए ऊपर सब और यहाँ पे माइनस है, तो प्लस माइनस माइनस यानी माइनस का चिन्ह देंगे, चार है तो चार लिख देंगे क्योंकि तीन से बारह काटे हैं चार बार में। एक्स गुना एक्स क्या हो जाएगा, एक्स गुना एक्स एक्स स्क्वायर, देखिए एक्स गुना एक्स एक्स स्क्वायर और बाई यानी एक्स स्क्वायर बाई माइनस चार एक्स स्क्वायर बाई। तो ये हो गया प्रश्न छः। इस तरह से हल करेंगे।
प्रश्न सात, तो प्रश्न सात में है माइनस सत्ताईस एक्स बाई जेड को किससे भाग देना है, माइनस तीन एक्स बाई से, माइनस तीन एक्स बाई से। तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे, माइनस सत्ताईस एक्स बाई जेड बटा माइनस तीन एक्स वाई, इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, माइनस सत्ताईस गुना एक्स गुना बाई गुना जेड बटा माइनस तीन गुना एक्स गुना बाई। तो माइनस सत्ताईस एक्स वाई जेड है तो इस तरह गुना में करके लिख लेंगे, माइनस सत्ताईस गुना एक्स गुना बाई गुना जेड, क्योंकि सब गुना में है, और माइनस तीन एक्स वाई को लिख लेंगे माइनस तीन गुना एक्स गुना बाई। तो एक्स से एक्स काट लेंगे, बाई से बाई काट लेंगे, तीन नंबर सत्ताईस कट जाएगा। तो क्या उत्तर हो गया इसका, दोनों माइनस में, ये भी माइनस में है, ये भी माइनस में, तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस, गुना या भागा में माइनस माइनस प्लस होता है, तो नौ बच गया यहाँ पे, जेड बच गया, यानी नौ जेड। इसका उत्तर कितना हो जाएगा, नौ जेड। तो इस तरह से प्रश्न सात हल करेंगे। प्रश्न आठ, तो प्रश्न है माइनस बहत्तर ए का घात छः बी का घात तीन सी का घात तीन को किससे भाग देना है, तो माइनस बारह ए क्यू बी स्क्वायर से। माइनस बहत्तर ए का घात छः बी का घात तीन सी का घात तीन को माइनस बारह ए क्यू यानी ए का घात तीन बी स्क्वायर से भाग देना है। तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे, माइनस बहत्तर ए का घात छः गुना बी का घात तीन गुना, तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे, माइनस बहत्तर ए का घात छः बी का घात तीन और सी का घात तीन बटा माइनस बारह ए का घात तीन बी का घात दो, इस तरह लिख लेंगे। किससे भाग देना है तो माइनस बारह ए का घात तीन बी स्क्वायर से, तो उसको नीचे लिख लेंगे और जिसको भाग देना है उसको ऊपर लिख लेंगे और यहाँ पे बराबर का चिन्ह दे देंगे। ठीक है, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। अब यहाँ पे बारह छक बहत्तर, तो इसको अब हम इस तरह लिखेंगे, माइनस बहत्तर बटा माइनस बारह गुना ए का घात छः माइनस तीन गुना बी का घात तीन माइनस दो गुना सी का घात तीन, इस तरह हम लिख सकते हैं इसको। ठीक है, ये कैसे होगा, तो माइनस बहत्तर बटा बारह इसको अलग कर लिए हैं, सब गुना में है यहाँ पे, माइनस बहत्तर के साथ सब गुना में है यहाँ पे, ए का घात छः बी का घात तीन और सी का घात तीन सब गुना में है। तो माइनस बहत्तर बटा बारह को बस एक साथ लिख दिए हैं गुना, अब गुना का चिन्ह देंगे क्योंकि सब गुना में है। ए का घात छः माइनस तीन, अब देखिए यहाँ पे ऊपर में क्या है, ए का घात छः है और बटा में ए का घात तीन है, तो भागा में हुआ, यानी ए का घात छः बटा ए का घात तीन है, यानी ए का घात छः को ए का घात तीन से भाग देना है। तो भाग में क्या होता है, घात को घटा लेते हैं, तो छः है ऊपर में तो छः माइनस तीन लिख देंगे क्योंकि यहाँ पे तीन है, यानी ए का घात छः को किससे भाग देना है, ए का घात तीन से। तो जब भाग में क्या होता है, घात को घटाते हैं और गुना में घात को जोड़ देते हैं, तो यहाँ पे भाग हो रहा है तो घात को घटा देंगे, गुना, अब गुना का चिन्ह देंगे क्योंकि सब गुना में भी है, यहाँ पे ए के बाद बी, अब बी का घात तीन है, यहाँ पे बी का घात दो है, तो बी का घात तीन को किससे भाग देना है, बी का घात दो से, तो भाग में हुआ तो इससे भाग देना है, यानी भाग में क्या होता है, घात को घटा लेते हैं, तो बी का घात तीन माइनस दो हो जाएगा क्योंकि यहाँ तीन है यहाँ पे दो है। सी का घात तीन बस ऊपर है, उसको बस उसी तरह लिख देंगे गुना सी का घात तीन। अब बहत बारह छक बहत्तर हो जाता है, बारह छक बहत्तर और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, दोनों माइनस में है तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है भाग या गुना में, तो माइनस बारह से माइनस बहत्तर को भाग देंगे तो छः आ जाएगा, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो इसका उत्तर हो जाएगा छः छः गुना ए का घात, अब देखिए छः में से तीन घटाएंगे तो तीन आ जाएगा, यानी ए का घात तीन गुना बी का घात तीन में से दो गया एक, सिर्फ बी रहने देंगे क्योंकि घात एक लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो सिर्फ बी रहने देंगे, गुना सी का घात तीन, ये कितना है सी का घात तीन, तो इसका उत्तर हो जाएगा, सब गुना में है तो सबको साथ में लिख देंगे, यानी छः ए का घात तीन बी सी का घात तीन, तो छः A cube B C cube, यानी छः ए का घात तीन बी सी क्यू, इसका उत्तर हो जाएगा छः ए का घात तीन बी सी का घात तीन। तो इस तरह से प्रश्न आठ हल करेंगे। प्रश्न नौ, तो प्रश्न नौ में है सोलह यानी एक सौ पैंसठ है, माफ कीजिए एक सौ पैंसठ, एक्स का घात सात, बाई का घात पाँच, जेड का घात आठ को किससे भाग देना है, तो माइनस पंद्रह एक्स बाई एक्स बाई का घात तीन, जेड का घात चार, इस तरह से लिख लेंगे। कह रहा है एक सौ पैंसठ एक्स का घात सात, बाई का घात पाँच, जेड का घात आठ को माइनस पंद्रह एक्स बाई का घात तीन, जेड का घात चार से भाग दें, तो इस तरह लिख लेंगे। अब इसको हम लिख सकते हैं एक सौ पैंसठ एक्स का घात सात, बाई का घात पाँच, जेड का घात आठ बटा, अब जिससे भाग देना है उसको नीचे लिख लेंगे, यानी हर में, तो इस इससे भाग देना है तो इसको नीचे लिख लेते हैं, माइनस पंद्रह एक्स बाई का घात तीन, जेड का घात चार, तो इस तरह लिख लेंगे।
अब हम इसको लिख सकते हैं, देखिए एक सौ पैंसठ बटा माइनस पंद्रह गुना एक्स का घात सात माइनस एक गुना बाई का घात पाँच माइनस तीन गुना जेड का घात आठ माइनस चार, इस तरह लिख सकते हैं इसको, क्योंकि x का घात सात से x, x का घात सात को x से भाग देना है, तो भाग में क्या होता है, घात को घटाते हैं, तो x का घात सात है, यहाँ पे कोई घात नहीं है x के साथ तो एक है, क्योंकि घात एक, x का घात एक, x ही होगा, तो सात में से एक घटा लेंगे गुना। अब अब यहाँ पे देखिए सब गुना में है ऊपर में, तो गुना लिखेंगे यहाँ पे। फिर बाई का घात पाँच को बाई का घात तीन से भाग देना है, तो घात को घटा लेते हैं भाग में, भागा में, तो बाई का घात पाँच माइनस तीन गुना, अब जेड का घात आठ को चार, जेड का घात चार से भाग देना है, तो जेड का घात आठ माइनस चार लिख लेंगे, घात को घटा लेंगे। तो इस तरह हम इसको लिख सकते हैं, ठीक है, एक ही चीज़ है, इस तरह लिखें चाहे इस तरह लिखें। अब यहाँ पे एक सौ पैंसठ को पंद्रह से भाग देंगे तो पंद्रह गुना एक पंद्रह, पंद्रह हो गया, यानी ग्यारह बार में कटेगा, पंद्रह से ग्यारह बार में एक सौ पैंसठ कटेगा, तो माइनस ग्यारह लिख लेंगे क्योंकि माइनस है, चिन्ह है एक, देखिए माइनस पंद्रह है, ये प्लस में है, तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस, भागा में क्या होता है, प्लस माइनस माइनस, तो माइनस ग्यारह लिख लेंगे क्योंकि पंद्रह से एक सौ पैंसठ ग्यारह बार में कटेगा। एक्स का घात, अब देखिए एक्स का घात सात में से एक घटाएंगे तो एक्स का घात छः आ जाएगा, गुना बाई का घात पाँच में से तीन घटाएंगे तो बाई का घात दो हो जाएगा, गुना जेड का घात आठ में से चार घटाएंगे तो चार, यानी इसका उत्तर क्या आ जाएगा, तो इसका उत्तर आ जाएगा माइनस ग्यारह माइनस ग्यारह एक्स का घात छः बाई का घात दो जेड का घात चार। देखिए एक्स का घात छः बाई का घात दो जेड का घात चार, तो माइनस ग्यारह एक्स का घात छः बाई का घात दो जेड का घात चार, इसका उत्तर होगा। तो इस तरह से प्रश्न नौ हल करेंगे।